Hello friends, welcome to my YouTube channel aapki Pooja Seth। kaise हैं आप सभी? पूरी आशा और उम्मीद करती हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज जो वीडियो आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ ये है kryolan के derma बेस से bridal makeup पर। और आज मैं आपको बताऊंगी कि अगर आप अपनी ब्राइड को डबल विंग्ड eyeliner लगाना चाहते हैं तो किस तरह से लगाएंगे, साथ ही साथ cut crease क्रिएट करने बताऊंगी और उस cut crease को आप कैसे क्रिएट करेंगे और उसके ऊपर eyeshadow application कैसे करेंगे, ये भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो अगर आप चाहते हैं ये सारी चीजें देखना तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। जैसा कि ये मौसम है बहुत ही ज्यादा ह्यूमिडिटी भरा होता है और सबसे बड़ी बात इसकी होती है कि ये आपके फेस को बिल्कुल स्वेटिंग देता है और आप कितना भी अच्छा makeup कर ले, प्रोडक्ट यूज कर ले, लेकिन आपको स्वेटिंग होनी ही होनी है। तो आज मैं आपको बिल्कुल sweate proof makeup बताने वाली हूँ जो कि पॉसिबल हो सकता है आपके kryolan derma बेस से। और इसमें मैं वही प्रोडक्ट यूज करूंगी जो कि इस मौसम के लिए काफी अच्छा होने वाला है और आपको काफी देर तक स्टेइंग देगा और आपके makeup को बिल्कुल long lasting बनाएगा। तो देखना है इसे कैसे करेंगे और किस किस तरह से मैंने इसमें यूज किया है और कौन कौन से प्रोडक्ट मैंने इसमें यूज किए हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे ये कहना चाहूंगी कि अभी अगर आप मेरे channel पे नए हैं और आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा हो तो मेरे channel को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करके जरूर बताया करें कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगता है, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए बहुत मेहनत कर रही हूँ ताकि आप लोग घर बैठे आसानी से सीख सकें। तो एक लाइक तो जरूर बनता है, आपके लाइक से मुझे बहुत ज्यादा मोटिवेशन मिलता है और मैं आपके लिए और भी अच्छे अच्छे वीडियोस लाने का प्रयास करती हूँ। तो चलिए देख लेते हैं कि इसे किस तरह से करना है और इसमें आप क्या-क्या यूज करेंगे, कौन-कौन से प्रोडक्ट यूज करेंगे जिससे कि आप बिल्कुल नेचुरल इफेक्ट पा सकें। तो आप अभी देख सकते हैं हमारी ब्राइड का ये फेस है और इसको प्राइम करने के लिए मैंने यूज किया है वेट एंड वाइल्ड का मैट मी प्राइमर और पूरे फेस पे आपको अच्छे से एप्लीकेशन कर लेना है। और एप्लीकेशन कर लेने के बाद आप देखेंगे कि जो भी आप बेस लगाएंगे वो काफी long lasting हो जाएगा। तो बहुत ही अच्छे से आपको इसको लगाना है और बिल्कुल अच्छे से एब्जॉर्ब करा देना है स्किन में। आईब्रोज को डिफाइन करने के लिए मैं यूज कर रही हूँ ब्राउन ब्रो पेंसिल और आप कोई सी भी ब्राउन ब्रो पेंसिल यूज कर सकते हैं। ब्राउन आईब्रो पेंसिल यूज करने का एक फायदा ये होता है कि ये आपके आईब्रोज को हार्श नहीं बनाता है, बिल्कुल नेचुरल इफेक्ट देता है आपके आईब्रोज को। तो आप ब्राउन ब्रो पेंसिल ही यूज करें और इस तरह से इस स्पूली से इसे मर्ज कर देने से ये बिल्कुल नेचुरल दिखाई पड़ने लगता है। और आईब्रोज को शार्पनेस देने के लिए और उसे डिफाइन करने के लिए मैं यूज कर रही हूँ एडीएस का ये कंसीलर और इसमें वन वन साइड दिया होता है liquid foundation and other side आपको कंसीलर मिल जाएगा। और इस तरह से ब्रश में लेकर मैं इसे यूज कर रही हूँ ताकि आईब्रोज और भी अच्छे से डिफाइन हो सके। आईलिड और dark सर्कल को कवर करने के लिए भी मैं यही कंसीलर यूज करने वाली हूँ।
इसके बाद ब्यूटी ब्लेंडर से इसे बहुत ही अच्छे से ब्लेंड कर देना है। कंसीलर आईलिड पे लगाने से आप जो भी आई शेडोज वगैरह लगाते हैं वो बहुत ही अच्छे से उभर के आता है। तो आप ज़रूर आईलिड पे कंसीलर लगाएँ। और इसे सेट करने के लिए अब मैं यूज़ करी हूँ कलर एसेंस का hd लूज पाउडर। इससे क्रीज नहीं पड़ेगा, आप कोई सा भी लूज पाउडर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन लूज पाउडर यूज़ करना बहुत ही ज़रूरी है। और फिर अब मैं यूज़ करी हूँ सिवाना कलर पैलेट से ये न्यूड शेड, जो कि क्रीज एरिया के ऊपर मैं लगाऊंगी। और इसे बहुत ही अच्छे से आपको ब्लेंड करना है, बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है। आप जितनी अच्छी मिक्सिंग करेंगे उतना ही अच्छा इफेक्ट आएगा आईज पे। और फिर इसी पैलेट से मैंने ये लिया है ऑरेंजिश ब्राउन शेड और इसे भी मैं cut crease के पास ही लगाऊंगी। थोड़ा सा आउटर कॉर्नर जो वी होता है वहां से स्टार्ट करते हुए मिड तक ले जाना है और अच्छे से मर्ज करना है ताकि दोनों कलर्स में अलग-अलग से डिफरेंस दिखाई ना पड़े, वो मिक्स हुआ हुआ सा लगे। ऐसे आप इसे मिक्स कर लेंगे। और फिर इसी पैलेट से मैंने ये dark ब्राउन शेड लिया है और इसे आउटर कॉर्नर पे इस तरह से डेप्थ देने के लिए मैं यूज कर रही हूँ। आप बहुत ही अच्छा eyeshadow इफेक्ट पा सकते हैं अगर आप ऐसे आई शेडोज लगाते हैं तो। और अब cut crease क्रिएट करने के लिए मैंने ये वेट एंड वाइल्ड का कंसीलर यूज किया है और इसे एक ब्रश की मदद से मैं मिड तक cut crease क्रिएट करूंगी और फिर इसे भी लूज पाउडर से सेट कर देना है ताकि जो भी आप आई शेडोज लगाएं वो अच्छे से उस पर आ सके। और मैंने लिया है ये हिलेरी रोडा के eyeshadow पैलेट से मैरून शेड और इसे आउटर वी कॉर्नर से स्टार्ट करते हुए मिड तक ले आना है। और फिर इसी पैलेट से मैं यूज करने वाली हूँ golden शेड और इसे टीयर डक्ट की तरफ से स्टार्ट करते हुए मिड तक ले आना है और इसे अच्छे से मर्ज कर देना है। उसके बाद मैंने इसी पैलेट से लिया है ये रेड शेड और इसे इन दोनों के बीच में डिफरेंसेस ना दिखाई पड़े इसलिए मैं इसे यूज करी हूँ बीच में। और फिर इस तरह से मैंने लिया है एचआर का ये black केक eyeliner है और इसे डार्कनेस देने के लिए यूज कर रही थी। इसके बाद kryolan का मैंने eyeliner लिया है और इसे मैं थोड़ा बोल्ड लाइन रखने वाली हूँ।
आप जिस तरह की डिज़ाइन लाइन चाहते हैं, आप उस तरह दे सकते हैं। और फिर मैंने यूज़ किया है काजल, जो कि एन का है। और फिर काजल और जो भी टीयर लाइन है, उसमें डिफरेंसेस ना दिखाई पड़े, इसके लिए मैंने ये dark brown colour eye shadow इस तरह से टीयर लाइन के बाहर बाहर यूज़ किया है। और फिर विंग को मैं शार्पनेस देने के लिए इस तरह से कंसीलर यूज़ कर रही हूँ एक पॉइंटेड ब्रश की मदद से। और डबल विंग देने के लिए मैं टीयर लाइन से इस तरह से बोल्ड लाइन हाफ़ तक रखूँगी और उसके बाद इसके जस्ट अपोजिट आपको एक लाइन देनी है जिससे कि आप डबल विंग क्रिएट कर सकें। बेस के लिए मैंने यूज़ किया है derma कलर का ये बेस और ये है डीएफटी शेड में और इसे मैंने अपनी ब्राइड के शेड से वन शेड लाइट रखा है और मैं हमेशा ये बताती हूँ कि जो भी आपकी ब्राइड हो, क्लाइंट हो या मॉडल हो, आप उससे जो भी उसकी उसकी स्किन टोन है उसे वन शेड लाइट रखें ताकि जो भी ऑक्सीडाइज होने के बाद जो बेस का कलर आता है वो आने के बाद आपकी जो भी स्किन टोन है उससे बिल्कुल मैच कर जाए। तो इस तरह से आप इसे एक ब्यूटी ब्लेंडर से अच्छे से ब्लेंड करेंगे और ब्लेंड करने के बाद आपको इस बेस को सेट कर लेना है किसी भी लूज पाउडर से। आप कोई सा भी लूज पाउडर यूज कर सकते हैं। और अब मैंने फॉल्सेस लगाई है। फॉल्सेस लगाने के बाद मैं यूज करी हूँ मियॉन का ये वैल्यूमाइज मस्कारा ताकि दोनों फॉल्सेस और रियल में डिफरेंस ना दिखाई पड़े। कंटोरिंग के लिए मैंने यूज किया है ये makeup रिवोल्यूशन का पैलेट है और इससे ये शेड मैंने लिया है और पाउडर फॉर्म में ही कंटोरिंग करने वाली हूँ। इस मौसम के लिए अगर आप पाउडर फॉर्म जितना यूज कर सकते हैं उतना ही अच्छा होगा, वो आपके makeup को long lasting और sweate proof बनाएगा। तो आप लिक्विड या स्टिक कंटोरिंग यूज ना करें तो ज़्यादा अच्छा होगा। जहाँ जहाँ भी आपको अपनी क्लाइंट के हिसाब से लगता है आप उस तरह से कंटोरिंग कर सकते हैं जिससे कि उनके फेस में शार्पनेस ज़्यादा दिखाई पड़े और एक खूबसूरत फेस कट निकल के आए। ब्लशर के लिए मैंने यूज़ किया है शिवाना का ये ब्लशर कलर और इसे इस तरह से बहुत लाइट से आपको लगाना है और हाइट्स देने के लिए मैं हाईलाइटर यूज़ कर रही हूँ, ये भी सिवाना कलर पैलेट से ही है। सारे प्रोडक्ट के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएँगे, आप वहाँ से चेकआउट कर लीजिएगा। मैं वीडियो बहुत ज़्यादा लेंदी नहीं करना चाहती हूँ, मैं चाहती हूँ कि आप लोगों का समय बचे, इसलिए मैं बहुत ज़्यादा लेंदी वीडियो नहीं बनाती हूँ और शॉर्ट में मैं आपको बताने की कोशिश करती हूँ। I hope कि आप लोगों को समझ में आता होगा। और इस तरह से आईब्रोज को भी हाइट्स देने के लिए मैं थोड़ा सा यूज़ कर रही हूँ हाईलाइटर और टीयर डक्ट की तरफ भी यूज़ करना है जिससे आपकी आईज और भी ज़्यादा इन्हेंस हो सके। लिप लाइनर करना है और लिप लाइनिंग करते समय आपको ध्यान देना है कि जो भी लिप्स का शेप है आप उसे देख लें और उसके बाद अगर उसमें कुछ आपको लगता है कि घटाना या बढ़ाना है तो उस तरह से आप उसे घटा या बढ़ा भी सकते हैं। इस पे मैंने एक वीडियो भी किया है, आप चाहे तो उसे चेकआउट कर लीजिए।
कि लिपस्टिक किस तरह से लगाते हैं, पतले लिप्स हैं तो उन्हें आप बोल्ड कैसे बना सकते हैं, या अगर बहुत मोटे लिप्स हैं तो उन्हें पतला कैसे कर सकते हैं। और अब मैं यूज़ कर रही हूँ makeup को फिक्स करने के लिए ये स्विस ब्यूटी का makeup फिक्सर। तो फाइनली आप देख सकते हैं मेरी ब्राइड का ये लुक बिल्कुल नेचुरल लुक है और आप आईज में देख रहे होंगे कि बिल्कुल जो जिस तरह से आप चाहते हैं या एक ब्राइड का स्पेशल डे में होना चाहिए उस तरह का मैंने इसमें लुक दिया है। तो I hope कि आप लोगों को मेरा वीडियो और ये लुक पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो channel को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर ज़रूर करें। तो फिर मिलते हैं कुछ अच्छे वीडियोस और इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट के वीडियोस के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।